हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक्सरसाइज 1.5 की और इसमें हम पढ़ेंगे कुछ लॉज ऑफ एक्सपोनेंट्स जो कि कुछ इस तरह से दिखेंगे। इनमें से पहला जो आप लॉ देख रहे हैं वो है a power m into a power n is equals to a power m plus n. इसका मतलब क्या है, when bases are same. Bases का मतलब क्या हुआ, अगर आपने कोई नंबर लिखा थ्री की पावर टू, तो यहाँ जो थ्री है ये आपका बेस नंबर है और टू जो है वो आपकी पावर है इस नंबर की। तो व्हेन बेसिस आर सेम, आप देखिए यहाँ पर बेस सेम है तो इनकी पावर्स ऐड हो जाएंगी अगर ये मल्टीप्लाई हो रहे हैं तो, ठीक है। When bases are same powers are added अगर मल्टीप्लाई हो रहा है, लेकिन अगर वो डिवाइड हो रहा है bases are same powers will be subtracted. यहाँ पर इन्होंने दे रखा है कि m जो है वो ग्रेटर देन है n, मतलब m जो है वो बड़ा है ताकि आपकी a की जो पावर है वो पॉजिटिव रहे, नेगेटिव ना रहे। अगर m छोटा हो जाएगा तो आपकी पावर जो है वो नेगेटिव हो जाएगी। तो पहला तो आपने ये देखा, when bases are same powers are added, when bases are same और डिवीजन हो रही है पावर्स आर सब्ट्रैक्टेड। एक यहाँ पर है a की power m whole power n, तो यहाँ पर क्या है, a की पावर m है और इस टोटल की पावर n है, तो यहाँ पर a आपका जो SOLUTION आएगा वो आएगा a m n, मतलब a की पावर हो जाएगी m मल्टीप्लाई बाई n। और चौथी आइडेंटिटी आपको जो याद रखनी है वो ये है कि व्हेन a की पावर m और b की पावर m, अब आप यहाँ देखो पावर सेम है लेकिन बेस अलग अलग है, तो इस केस में आप क्या करोगे, आप a और b को मल्टीप्लाई कर दोगे और उसकी पावर आ जाएगी m। अभी आप जब ये क्वेश्चंस के साथ करोगे आपको बहुत आसानी से समझ में आ जाएगा ये। तो देखिए फर्स्ट क्वेश्चन है, आपको फाइंड करना है 64 की पावर वन बाई टू, सिक्सटी फोर इस तरीके से लिखा हुआ है, इसकी पावर वन बाई टू है, आपको इसको सॉल्व करना है। तो आप क्या कीजिए, 64 को ऐसे नंबर में बदल दीजिए कि पावर उसकी 2 हो जाए, यानी कि अगर मैं लिखूँ 8 की पावर 2 तो 8 की पावर 2 इज एक्चुअली 64 होता है, तो 64 की जगह 8 की पावर 2 लिख दिया और ये आ गया 1 पावर 2। अब ध्यान दीजिए ये हमारी आइडेंटिटी बन गई, अभी जो हमने पीछे की, जो हमने सेकंड वाली की थी a की power m whole power n, तो इसका अभी हमने देखा था क्या था कि ये हो जाएगा टू ए की पावर एम एन, यानी एम और एन मल्टीप्लाई हो जाएंगे। तो आप यहाँ लिख दीजिए ये 8 और इन इसको ये थोड़ा पोलियो हो गया 8 को, कोई बात नहीं, two into one upon two. अब ये 2 और 2 कैंसिल आउट हो गए। अब ये 2 और 2 कैंसिल आउट होने की वजह से क्या हो गया, ये 8 की पावर 1 रह गया, यानी कि आप इसको बोल सकते हो कि आपका आंसर आ गया 8। सेकंड देखिए 32 की पावर वन बाई फाइव। अब 32 को आपको ऐसे बदलना है कि ये जो हमारा जो मेन प्रॉब्लम है ये अपॉन में 5 ये कैंसिल आउट हो जाए। तो अगर आप देखोगे 2 की पावर 5 जो है वो थर्टी टू के बराबर होता है। आप करके देखिए, टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, एट टू ज़ा सिक्सटीन, सिक्सटीन टू ज़ा थर्टी टू। तो फाइव बार मल्टीप्लाई करेंगे टू को तब ये होगा। तो अब आप देख लीजिए इसको इस तरह से लिखने के बाद ये टू की पावर होल, ये five multiplied by one upon five, five और फाइव कैंसिल, पीछे बचा वन, टू की power one which is equals to two. Third part देखिए, वन ट्वेंटी फाइव की पावर वन बाई थ्री। तो वन ट्वेंटी फाइव की पावर अगर वन बाई थ्री है तो आपको वन ट्वेंटी फाइव को बदलना पड़ेगा किसमें बताइए? यस, कुछ ऐसा नंबर जिसकी पावर थ्री हो जाए। तो आप देखिए फाइव की power three, five into five twenty five, twenty five को फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव। तो हम इसको लिख सकते हैं इस तरीके से। अब आप देखिए वही सेम चीज़ फाइव की power three into one by three, तो थ्री और थ्री कैंसिल आउट हो गए एक दूसरे से क्योंकि एक न्यूमरेटर एक डिनोमिनेटर है। तो आपका आंसर आ गया फाइव की power one which is equals to again five. आइए देखते हैं सेकंड क्वेश्चन फाइंड करना है हमें। यहाँ पर दे रखा है नाइन की पावर थ्री बाई टू, ये हमें निकालना है। तो हम क्या करेंगे भाई, मेन हड्डा जो है ये टू है, तो इसको हटाने के लिए हम क्या करेंगे, नाइन को चेंज कर देंगे थ्री की पावर टू में, थ्री थ्री ज़ार नाइन, और बाकी जो बाहर लिखा हुआ है वो एज इट इज़ लिख देंगे। फिर वापस वही आइडेंटिटी आ गई कि ए की power m whole power n, तो ये पावर्स दोनों मल्टीप्लाई हो जाएंगे आपस में, तो ये टू और ये थ्री अपॉन टू, ये दोनों आपस में मल्टीप्लाई हो जाएंगी और ये टू और टू कैंसिल आउट हो जाएंगे, तो ये बचेगा पीछे थ्री की पावर थ्री। अब थ्री की पावर थ्री का मतलब नाइन नहीं होता है, कुछ लोग कहते हैं थ्री थ्री ज़ार नाइन, ऐसा नहीं होता। थ्री की power three means three into three into three, three three ज़ार नाइन और nine three ज़ार twenty seven, so twenty seven is the correct answer. Second part देखिए, थर्टी टू की पावर टू अपॉन फाइव, ये अभी हमने किया था थर्टी टू का, वहाँ पर पावर वन बाई फाइव था, यहाँ पर टू बाई फाइव है। तो हम थर्टी टू को कन्वर्ट कर देंगे पावर फाइव में, तो वो कैसे हो जाएगा, वो हो जाएगा टू की पावर फाइव, टू की पावर फाइव थर्टी टू की जगह आ जाएगा, क्योंकि अभी हमने देखा था two into two into two into two, पांच बार मल्टीप्लाई करोगे तो वो थर्टी टू बनेगा, और two upon five as it is अपनी जगह, और फिर ये आपका आइडेंटिटी बन गई, ये टू एज इट इज़ वहीं रहा, ये मल्टीप्लाई हो जाएगा five into two upon five, और फाइव से फाइव गयो, ठाकुर तो गयो, तो पीछे बचा टू की पावर टू। अब टू की पावर टू का मतलब टू टू ज़ार फोर। थर्ड वाला देखिए, थर्ड वाला है सिक्सटीन की पावर थ्री अपॉन फोर। तो सिक्सटीन की पावर अगर थ्री अपॉन फोर है तो हमारे लिए मेन प्रॉब्लम है ये अपॉन वाला फोर, तो हमें सिक्सटीन को ऐसे नंबर में बदलना पड़ेगा कि पावर फोर आ जाए। तो आप इसको ऐसे मत लिख देना कि फोर की पावर टू, क्योंकि पावर आनी चाहिए फोर, तो हम इसको टू की पावर फोर लिख सकते हैं।
आप करके देख लो, टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, एट टू ज़ा सिक्सटीन, चार बार मल्टीप्लाई करने पे सिक्सटीन आ जाएगा और थ्री बाई फोर अपनी जगह आ ही जाएगा। तो वापस ये वही आइडेंटिटी बन गई ए एम एन वाली, तो टू की जगह टू आ गया और फोर मल्टीप्लाई हो जाएगा थ्री अपॉन फोर से। तो जैसे ये मल्टीप्लाई हो गया, फोर से फोर गयो, और अगर फोर से फोर गयो तो क्या रह गयो, टू की पावर थ्री रह गया है। और टू की पावर थ्री का मतलब सिक्स नहीं होता है, टू की पावर थ्री का मतलब होता है two into two into two, two two ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, eight is the right answer. आओ जी फोर्थ भी देख लेते हैं। फोर्थ है वन ट्वेंटी फाइव की power minus one upon three. तो ये माइनस तो हम बाद में देखेंगे, अभी जो हमारे लिए मेन कंसर्न है वो है डिनोमिनेटर का थ्री। तो हम वन ट्वेंटी फाइव को चेंज कर देंगे, वन ट्वेंटी फाइव को हम लिख सकते हैं फाइव की पावर थ्री, फाइव फाइव ज़ार ट्वेंटी फाइव, और ट्वेंटी फाइव को फिर फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो वो बन जाएगा हंड्रेड एंड ट्वेंटी फाइव। तो ये माइनस वन अपॉन थ्री वहीं का वहीं रहा, लो जी वापस वही आ गया ए की पावर एम एन। तो ये तीन, ये दोनों पावर जो है आपस में मल्टीप्लाई हो जाएगी, और मल्टीप्लाई होने के बाद थ्री से थ्री, हाँ गयो करेक्ट, तो पीछे क्या बच गयो, फाइव की पावर माइनस वन। अब इस पावर को पॉजिटिव करने के लिए आप क्या करोगे, अगर आपकी पावर नेगेटिव है, आपकी मतलब नंबर की पावर अगर नेगेटिव है तो उसको पॉजिटिव करने के लिए आप नंबर को उल्टा पुल्टा कर दो, न्यूमरेटर की जगह डिनोमिनेटर, डिनोमिनेटर की जगह न्यूमरेटर। अब यहाँ आप बोलोगे सर यहाँ तो डिनोमिनेटर है ही नहीं, ऐसे कैसे है, फाइव अपॉन वन लिख सकते हैं हम। तो इसको हम लिखेंगे वन अपॉन फाइव की पावर वन, या आप वन अपॉन फाइव ही लिख दो, पावर वन से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। थर्ड क्वेश्चन है, सिंप्लीफाई करना है इसको। यहाँ पर जैसे फर्स्ट वाला है तो आप देखो यहाँ पर ये डॉट का मतलब है मल्टीप्लाई हो रहा है, टू की power two by three into two की पावर वन बाई फाइव। अब आप देखो टू और टू सेम है, यानी कि बेसिस सेम है और बीच में मल्टीप्लाई हो रहा है, तो when bases are same powers are added. तो आप इसको कैसे लिखोगे, आप इस क्वेश्चन को लिखोगे टू और फिर आप इसकी पावर्स को कर दोगे add, two upon three plus one upon five, और ब्रैकेट में आप रीज़न दे देना कि भाई ये दोनों प्लस क्यों हो रहे हैं, है ना। वो क्या था कि ए की पावर m इंटू ए की power n is equals to a की पावर एम एन, ये ए है नाइन नहीं है, ठीक है। तो ये अब आप क्या करोगे, इन दोनों को जो है ऐड कर लो नॉर्मल फ्रैक्शंस की तरह, आपने ये बचपन से सीखा है। तो ये टू तो एज इट इज़ ही रह जाएगा, इसको छोड़ दो, और यहाँ पर आप एलसीएम ले लोगे तो फाइव थ्री ज़ार फिफ्टीन, और फाइव को टू से किया तो टेन, फाइव टू ज़ार टेन, बीच में प्लस है तो प्लस, और ये थ्री को वन से किया तो थ्री वन ज़ार थ्री। तो आपका जो SOLUTION आ गया वो आ गया टू की power thirteen upon fifteen is your answer. ये टू थोड़ा सा बड़ा लिखना, ठीक है, ऐसा एक मिक्स नंबर नहीं लगना चाहिए। आप इसको ऐसे लिखो टू इसकी पावर थर्टीन अपॉन फिफ्टीन।
सेकंड पार्ट देखिए, ये क्वेश्चन थोड़ा सा इसने कुछ ऐसा खा लिया, इसको हजम नहीं हुआ, मैं इसको सही तरीके से वापस लिखता हूँ। ये क्वेश्चन ऐसा है, वन अपॉन थ्री की पावर थ्री और होल पावर सेवन, ये क्वेश्चन है। तो कोई बात नहीं, इसमें क्या है, ये सेवन तो पूरे ब्रैकेट की पावर है, यानी न्यूमरेटर की भी है और डिनोमिनेटर की भी है। तो मैं इसको ऐसे भी लिख सकता हूँ जी अलग अलग, ये वन की पावर सेवन और ये थ्री की पावर थ्री तो है ही पहले से, और इसको भी हम पावर सेवन दे देंगे साथ में। तो वन की पावर कितनी भी लगा दो क्या ही फ़र्क पड़ता है, वन तो रहेगा वन। अब ये जो है डिनोमिनेटर ये वापस वही बन गया, ए की power m whole power n, तो एम एन हो जाएगा। तो थ्री की पावर सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, तो ये ट्वेंटी वन हो जाएगा। आप चाहो तो यहाँ तक भी लिख दो, लेकिन अगर आप इसको ऐसे लिख दोगे वन अपॉन थ्री की होल पावर ट्वेंटी वन तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। अब आप बोलोगे सर ये ट्वेंटी वन होल कहाँ से आ गया? अरे भाई वन है, वन की पावर ट्वेंटी वन भी लगा दोगे तो क्या फ़र्क पड़ता है। तो अगर वन की पावर ट्वेंटी वन लिख दूंगा तो वन अपॉन थ्री की होल पावर ट्वेंटी वन आ जाएगी। थर्ड वाला है इलेवन की power one by two upon eleven की पावर वन बाई फोर। अब यहाँ पर आप देखो बेसिस सेम है और डिवाइड हो रहा है, तो डिवाइड हो रहा है तो मतलब when bases are same powers will be subtracted, subtract होगी। तो यानी कि इलेवन की जो पावर है वन बाई टू, इसमें से हम माइनस कर देंगे, क्या माइनस करेंगे जी, वन अपॉन फोर। अब वन बाई टू का मतलब क्या होता है, आधा, और आधे में से वन फोर्थ मतलब आधा पिज़्ज़ा है, आधा पिज़्ज़ा में से वन फोर्थ पिज़्ज़ा गया तो कितना बचा, हाँ वही वन फोर्थ ही बचा। तो इसका डायरेक्ट आंसर आप कैसे लिख सकते हो, इलेवन की पावर वन अपॉन फोर। और आप चाहो तो वही कन्वेंशनल मेथड से इसका एलसीएम लो, फिर फोर, फिर इसको इससे डिवाइड करो, इससे मल्टीप्लाई करो, और वो करोगे तब भी वन अपॉन फोर ही आंसर आपका आएगा। फोर्थ पार्ट सेवन की पावर वन बाई टू है और एट की पावर भी वन बाई टू है, तो इसका मतलब है इस बार जो है बेसिस डिफरेंट है, सेवन और एट पावर सेम है। तो हमने लास्ट वाला फॉर्मूला पढ़ा था, क्या पढ़ा था, ए की पावर एम और इंटू बी की पावर एम, तो ए की पावर एम बी की पावर एम बन गया ए बी की पावर एम, तो इनकी भी ए बी बना दो फिर इनका भी, तो ये सेवन इंटू एट हो जाएगा और whole power one by two आ जाएगी। तो सेवन एट ज़ार वन अपॉन टू है ना, सेवन एट ज़ार फिफ्टी सिक्स, तो फिफ्टी सिक्स की power one upon two is your answer. तो आज के लिए बस इतना ही, उम्मीद करता हूँ आपको मज़ा आया होगा, समझ में आया होगा। तो बस अपना ध्यान रखिए, पढ़ते रहिए।